Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे कुछ एक अच्छा स्टॉक के बारे में जो कि अभी कल मार्केट ओपन होते ही ये स्टॉक के ऊपर आपका नज़र रहना चाहिए। तो ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, नहीं तो कुछ स्टॉक का लेवल भी मैं आपको बताऊंगा जो कि अभी जस्ट लेवल के पास में ही ट्रेडिंग हो रहा है, सपोर्ट लेवल के पास में, वो लेवल पे आपको बिल्कुल बाय करना चाहिए। बढ़िया सा स्टॉक है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक का आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया हैं, अगर वीडियो आपको पसंद आता है वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए, अभी जो निफ्टी अभी क्लोजिंग हुआ है 17,671 पे, अगर हम देखेंगे निफ्टी में कितना परसेंटेज का करेक्शन आया है। अभी जो निफ्टी का ऑल टाइम हाई था 18,600 के पास में था, 18,000 से 600 से लेके अभी देखिए 18,600 से लेके अभी एक इतना ज़्यादा भी करेक्शन नहीं है, जिस हिसाब से हम डर रहे हैं तो उतना ज़्यादा बड़ा करेक्शन भी अभी तक नहीं हुआ है, ओनली, ओनली फाइव परसेंटेज का करेक्शन हुआ है। तो अभी अगर देखेंगे तो निफ्टी कौन सा लेवल तक जा सकता है, एक बार थोड़ा सा निफ्टी का भी एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद में स्टॉक के बारे में बात करेंगे। अगर हम देखते हैं निफ्टी यहाँ पे बहुत बार ये लेवल पे सपोर्ट लिया है, ठीक है। अगर हम इसी लेवल देखते हैं यहाँ पे बहुत बार, बहुत बार कितना बार कैंडल ने सपोर्ट लिया है इस लेवल पर, ठीक है। तो अगर देखेंगे निफ्टी यहाँ पे 17,300 का लेवल तक आ सकता है, ठीक है। ये लेवल तक निफ्टी जरूर आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे एक बार सपोर्ट तो अभी सपोर्ट लेवल के पास में आ चुका है, जो कि फिफ्टी, फिफ्टी डेज का मूविंग एवरेज तक आ चुका है। अभी ये 50 डे का मूविंग एवरेज है जो ब्लैक कलर है, तो यहाँ पे 50 डेज का मूविंग एवरेज के ऊपर अभी ट्रेडर हो रहा है। मुझे लगता है यहाँ पे 17,300 तक लेवल आ सकता है। तो अगर इसके बाद में अगर थोड़ा सा करेक्शन आएगा तो वो जो करेक्शन आएगा तो यहाँ पे निफ्टी जरूर यहाँ पे संभल जाएगा। अगर नेक्स्ट लेवल पे अगर आता है करेक्शन तो वहाँ पे ये 100 डे का मूविंग एवरेज तक आ सकता है। जो रेड कलर का लाइन है 100 डे का मूविंग एवरेज है, तो वहाँ तक आ सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसा कोई हमें डरने का कोई रीजन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर यहाँ पे भी निफ्टी सपोर्ट ले लेता है, यहाँ पे एक सेवन परसेंटेज का करेक्शन आता है, जहाँ पे इतना बड़ा मूवमेंट हुआ है, इतना बड़ा गेन मिला है, जब कोरोना के बाद में चलते जा रहा है निफ्टी, जब इतना बड़ा सा एक मूवमेंट हुआ है तो अभी तो करेक्शन भी हो सकता है। करेक्शन पे हमें कुछ नहीं करना है, कोई सेल नहीं करना है, हम जो भी स्टॉक बाय करके रखे हैं उसको पकड़ के रखना है, सेल नहीं करना है, ठीक है। लॉस में कभी भी लॉस बुक मत कीजिए। सार, सारे अच्छा स्टॉक है और अभी जो स्टॉक चल रहा, अभी जो अभी चल रहा है एक बुल मार्केट, ऐसा नहीं कि बुल मार्केट खत्म हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक अगर करेक्शन भी होता है, एक दस परसेंटेज का करेक्शन है, ठीक है। तो इसीलिए हमें इतना परसेंटेज दस परसेंट का करेक्शन के लिए हमें रेडी भी रहना चाहिए, ठीक है। अभी चलिए स्टॉक के बारे में बात करते हैं। जो भी स्टॉक है तो हमारा पोर्टफोलियो में तो मुझे लगता है हमारा मैक्सिमम पोर्टफोलियो में रहेगा।
जो पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे, अतुल लिमिटेड के बारे में बात करेंगे। अतुल लिमिटेड एक Multibagger स्टॉक है, आप सबको मालूम होगा। जो भी stock market में अगर कुछ दिन से जुड़े हुए हैं तो उनको तो जरूर अतुल लिमिटेड के बारे में पता होगा, जो कि केमिकल stocks है और बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है ये। इसका अगर हम लास्ट डे का ट्रेडिंग सेशन देखेंगे, 35% का डिलीवरी उठाया गया है। अभी इसका रिजल्ट आया है तो रिजल्ट के ऊपर चलते हैं। तो अभी देख लीजिए जो कि रिजल्ट आया है, लास्ट क्वार्टर में सितंबर में 1000 करोड़ का सेल्स हुआ था, अभी देखिए 1250 करोड़ का सेल्स हुआ है। अभी अगर प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे 174 करोड़ का प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर में था, अभी 147 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, बैलेंस शीट में भी एक अच्छा सा बैलेंस शीट है जो कि रिजर्व हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है। अगर बोरोइंग देखेंगे इस हिसाब से इतना ज़्यादा बोरोइंग स्टॉक में है ही नहीं, ठीक है। अगर इन्वेस्टर का डिटेल्स देखेंगे, यहाँ पे प्रमोटर के पास में बढ़िया होल्डिंग है, यहाँ पे एफआई के पास में भी होल्डिंग जबरदस्त होल्डिंग है 10% का, और यहाँ पे डीआई के पास में भी 22% का होल्डिंग है। और अगर हम देखते हैं यहाँ पे पब्लिक के पास में 22% का होल्डिंग है, उसमें 3% निकल जाएगा तो वहाँ पे पब्लिक के पास में 19% का होल्डिंग है। तो एक Multibagger स्टॉक है। अगर हम देखते हैं इसका C A G R return 10 years में 47% का रिटर्न भी दिया है फ्रेंड्स। ये स्टॉक में अगर आपका पोजीशन नहीं है तो अभी आप एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे दो मूविंग एवरेज लगा हुआ है, जो कि एक 100 डे का मूविंग एवरेज रेड कलर का है और 200 डे मूविंग एवरेज का यहाँ पे ब्लैक कलर का है, और डे वन का कैंडल कैंडल स्टिक पैटर्न है, तो डेली कैंडल स्टिक पैटर्न है। अगर हम इसी हिसाब से देखते हैं, यहाँ पे देखिए स्टॉक जो है यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज में काफ़ी बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, ठीक है। अगर काफ़ी दिन से आप देखेंगे 100 डे का मूविंग एवरेज में सपोर्ट लिया है, अभी इस 100 डे का मूविंग एवरेज के नीचे भी क्लोजिंग हो चुका है। ये एक सपोर्ट जो मैंने ड्रॉ किया था इसी हिसाब से यहाँ तक आया भी तो था, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा भी लगता है ये लेवल तक आ भी सकता है। आपको ये लेवल के ऊपर बिल्कुल इंतजार करना चाहिए, ठीक है। जो ये एक लेवल है जो कि 8888 लेवल है, ठीक है, 8900 लेवल तक अगर आप बाय करना है तो 8900 प्राइस तक आप बाय करके चल सकते हैं। एक अच्छा सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है। अगर हम देखते भी हैं कितना परसेंटेज का करेक्शन पे आप बाय कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए ऑल टाइम हाई से लेके आपको एक 18% का करेक्शन पे आप बाय कर रहे हैं, 18-19% का करेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स। एक Multibagger स्टॉक है, ये स्टॉक में अगर आपको पोजीशन बनाना है बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आरती इंडस्ट्रीज। अगर आपको इसमें भी पोजीशन बनाना है ये भी पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन ये भी एक Multibagger स्टॉक है, ठीक है। अगर इसका हम देखेंगे इसका रिजल्ट भी अभी आया है, दोनों में से कोई भी स्टॉक आप चूज करके चल सकते हैं, नहीं तो दोनों अगर लेना है तो दोनों भी ले सकते हैं। एक मिड कैप स्टॉक है, thirty four thousand market thirty four thousand crore का मार्केट कैप है। अगर हम इसका प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे देखिए प्रॉफिट में 140 करोड़ का पहले प्रॉफिट था, अभी 176 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में एक अच्छा सा जंप हुआ है इस स्टॉक में।
ठीक है। एक 25% का प्रॉफिट राइज भी हुआ है यहाँ पे ईयर ऑन ईयर अगर देखा जाएगा तो। तो इस हिसाब से ये स्टॉक को भी अगर अपना पोर्टफोलियो में लेना है तो लेके चल सकते हैं। काफ़ी दिन से अगर आप देखेंगे ना, यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज को बहुत बढ़िया से रिस्पेक्ट कर रहा है, एक Multibagger स्टॉक है। अगर ये भी जो स्टॉक मैं आपको बता रहा हूँ, 10-12 स्टॉक के बारे में जो बता रहा हूँ, ये आप लाइफ टाइम के लिए लेके चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। ये स्टॉक में अगर लाइफ टाइम के लिए अगर आपको ये स्टॉक में रखना है ना पोजीशन बना के, अगर आप जॉब में बिजी हैं, कहीं पे एफडी जगह एफडी सपोज 5-10 साल या 20 साल के लिए रखे हुए हैं, तो वो मेरे हिसाब से वो फंड को आप यहाँ पे एलोकेट करके चल सकते हैं, जो कि लंबा टाइम के लिए आप ये स्टॉक में सब लेके चलेंगे, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके रखेंगे, बढ़िया सा रिटर्न मिलेगा, ट्रिमेंडस रिटर्न मिलेगा, उसमें कोई हमें कोई डाउट भी नहीं है, ठीक है। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अगर पोर्टफोलियो बना रहे हैं, बढ़िया सा बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है, जो कि 25 टू 30% सी ए जी आर पे मिल सकता है, ठीक है। एक बढ़िया सा स्टॉक है। अगर हम इसका देखते हैं सी ए जी आर 10 साल में देख लीजिए, एक 56% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है स्टॉक में, ठीक है। तो एक बिंदा स्टॉक है, इसमें आप पोजीशन बना के चल सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि डिक्सन टेक्नोलॉजी है। डिक्सन टेक्नोलॉजी का अभी रिजल्ट भी आया है कि बेहतरीन रिजल्ट भी पोस्ट किया है, 19% का यहाँ पे प्रॉफिट पोस्ट भी किया है, ठीक है। अगर हम इसका रिजल्ट भी एक बार देख लेते हैं डिक्सन टेक्नोलॉजी का, यहाँ पे देखिए 29,000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका हम क्वार्टरली रिजल्ट भी देखते हैं, यहाँ पे देखिए 2,800 करोड़ का जो सेल्स हुआ है, जो कि पिछला सितंबर में 1,600 करोड़ का सेल्स हुआ था। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं 63 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में 52 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। प्रॉफिट में भी बढ़िया सा ग्रोथ आया है। तो ये स्टॉक में अगर आपको पोजीशन बनाना है तो पोजीशन बना के चल सकते हैं, एक Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स, ठीक है। ये लेवल पे आप ध्यान रखिए, जो कि 100 डे का मूविंग एवरेज के पास में ये स्टॉक आ सकता है। यहाँ पे थोड़ा सा क्वांटिटी आप अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं, जो कि 4500 का लेवल है। अगर आपको थोड़ा सा इंतजार करना है तो ये लेवल पे भी आप बिल्कुल इंतजार कर सकते हैं, जो कि 3900 से लेके 4000 का लेवल तक ये स्टॉक आ भी सकता है, ठीक है। जिस हिसाब से मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन आएगा तो यहाँ पे भी हो सकता है, ठीक है। अभी तो 1000 पॉइंट का करेक्शन आ चुका है निफ्टी में, जो कि ऑल टाइम हाई था 18,600, अभी 17,600 का लेवल तक आ चुका है निफ्टी। तो इसी हिसाब से और थोड़ा सा भी अगर करेक्शन निफ्टी में होगा तो ये स्टॉक यहाँ तक भी आ सकता है, ठीक है। अगर अभी बाय करना है तो 100 डे का मूविंग एवरेज के पास में भी बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि प्रॉफिट बढ़िया सा प्रॉफिट आया है, हमें ये स्टॉक में कोई शौक भी नहीं है। यहाँ पे अगर नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, ये एक बर्जर पेंट है। अगर बर्जर पेंट के बारे में हम बात करते हैं, एक Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स। बहुत बार ये स्टॉक के बारे में मैंने बात भी किया हूँ आपके सामने। यहाँ पे देखिए, ये काफ़ी दिन से 100 डे का मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ले रहा था, अभी देखिए 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है ये स्टॉक, ठीक है। एक बढ़िया सा स्टॉक है, अगर Multibagger स्टॉक है, अगर 1 मंथ का कैंडल स्टिक पैटर्न हम देखेंगे, 1 मंथ में इसका चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इसका चार्ट देखिए कि Multibagger स्टॉक है, देख रहे हैं बेहतरीन चार्ट बनाया हुआ है। तो ये स्टॉक में अगर आप बने रहेंगे ना तो आप करोड़पति बन सकते हैं इजीली, ठीक है। ऐसा स्टॉक को सिलेक्ट कीजिए जो कि लॉन्ग टर्म में एक बेहतरीन गेन आपको दे सकता है। अगर आपके पास में टाइम नहीं है, swingtrade नहीं कर सकते हैं, मार्केट में रिस्क लेने आप नहीं चाहते हैं, तो आपको ऐसा ही स्टॉक में पोजीशन बना के चलेंगे जो कि आपको लार्ज कैप स्टॉक भी रहेगा और आपको बढ़िया सा रिटर्न भी देगा। अगर ये स्टॉक का हम दस साल का रिटर्न भी हम चेक करते हैं ना, तो एक अच्छा सा रिटर्न दिया है यहाँ पे दस साल में। देखिए टेन ईयर्स में एक थर्टी फाइव परसेंटेज का सी रिटर्न दिया, जहाँ पे निफ्टी में इतना, सॉरी इस स्टॉक में इतना बड़ा सा करेक्शन के बाद में भी अगर हम देखते हैं ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन है, देखिए फिफ्टीन परसेंटेज का करेक्शन पे मिल रहा है और काफ़ी दिन से वही सेम लेवल पे चल रहा है, जो कि एक साल पहले भी वही सेम लेवल पे चल रहा था, ठीक है। ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि H D F C M C A काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है, काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है। अभी तो ये लेवल तक आ चुका है, अभी तो मैं इंतजार कर रहा हूँ ये लेवल कब तक आ जाएगा, फिर उसके बाद मैं और भी मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करूँगा। मेरा इन्वेस्टमेंट इसमें बहुत ज़्यादा है, फिर भी मैं ये अपॉर्चुनिटी को खोना नहीं चाहता हूँ, ठीक है। अभी एक लेवल तक आ चुका है, ये लेवल पे ऑलरेडी मेरा इन्वेस्टमेंट पहले से भी है, अभी यहाँ तक मैं इंतजार कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे ये लेवल आ जाता है, ठीक है, और थोड़ा सा करेक्शन आता है, तो उस टाइम पे मुझे भर भर के यहाँ पे कर, यहाँ पे अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल ग्राफ करना है, ठीक है। ये लेवल का बिल्कुल मेरा इंतजार रहेगा। अभी अगर आपको बाय करना है तो भी कोई बुरा लेवल नहीं है, बहुत बढ़िया सा लेवल पे अवेलेबल है, जहाँ पे निफ्टी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। काफ़ी सारा stock three times four times return दे चुका है, ठीक है, एक एक साल में तीन गुना दो गुना हो चुका है। ये एक Multibagger स्टॉक है, ये मार्केट इसको मतलब इग्नोर कर रहा है, तो इसी हिसाब से आप ये स्टॉक के ऊपर बिल्कुल नज़र रखिए। अगर आपका लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो है ना, ये स्टॉक को आप लेके चलिए, अभी लेके एक एक करके एक एक क्वांटिटी ऐड करके चलिए, ठीक है। जब टाइम आएगा ना जहाँ पे निफ्टी ऑल टाइम पे चलेगा, ट्रेडेड होगा, और उस टाइम पे निफ्टी नहीं तो करेक्शन होगा, लेकिन ये स्टॉक ऑल टाइम हाई पे चला सकता है, चला चला जा सकता है, क्योंकि काफ़ी दिन से करेक्शन चल रहा है, ठीक है। ऑपरेटर हमेशा कोई हर एक स्टॉक को ऊपर लेके नहीं जाता है, वो एक एक स्टॉक को लेके चलता है, ठीक है। तो आप ये स्टॉक में बिल्कुल अपना नज़र बना के रख सकते हैं, जो कि H D F C M C है, अभी छब्बीस सौ का लेवल पे चल रहा है। अभी अगर बाय करना है तो भी बाय करके चल सकते हैं, बहुत बेहतरीन मौका है, इससे और कुछ मौका हो ही नहीं सकता है। इससे ज़्यादा अगर आपको अगर चाहिए तो चार पाँच परसेंट का करेक्शन पे एक एक क्वांटिटी बाय करके चलिए। किसी को नहीं पता कौन सा लेवल पे स्टॉक रुकेगा। अगर ऐसा किसी को मालूम होता तो हर कोई उसी लेवल पे इंतजार करता और हर कोई अमीर बन जाता। ऐसा हमेशा हर कोई सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है हमेशा काम नहीं करता है, ठीक है। तो ये स्टॉक में इसी लेवल पे आप बाय कीजिए, थोड़ा सा और करेक्शन होगा और भी ऐड करके चलिए, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टॉक के बारे में फ्रेंड्स बात करेंगे, जो कि हिंदुस्तान यूनिलीवर है। फ्रेंड्स अभी मैं चिल्ला चिल्ला के सबको बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, अभी बाई करते चलो हिंदुस्तान यूनिलीवर। ये कंपनी एक Multibagger स्टॉक है और रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है। आपका जो एफडी रखा हुआ है ना, एफडी से तो बेहतरीन यहाँ पे रिटर्न आपको मिल रहा है। एफडी में फाइव परसेंट, सिक्स परसेंट, चलो सेवन परसेंट, एट परसेंट कहीं पे भी मिल जाता है। यहाँ पे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का सी ए जी आर मिल रहा है। यहाँ पे देखिए ना हिंदुस्तान यूनिलीवर का अगर आप देखेंगे यहाँ पे ट्वेंटी परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न है, ठीक है, और टेन ईयर्स में। अगर आपका लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो है तो ही फिर इन्वेस्ट कीजिए। आप ऐसा सोचते हैं कि सिक्स मंथ्स में आपको गेन मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। stock market है ये, ठीक है। यहाँ पे फाइव लाख करोड़ का मार्केट कैप है, फाइव लाख सिक्सटी टू थाउजेंड का मार्केट कैप है, ठीक है। तो ये स्टॉक में आपका इन्वेस्टमेंट होना ही चाहिए अभी। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि अवंती फीड्स है। फ्रेंड ये एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है, इस किसी को कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। जो अगर stock market में इन्वेस्टमेंट कर रहा होगा उसको ये स्टॉक के बारे में जरूर पता होगा। ये बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स। अगर आपको पोजीशन बनाना है, काफी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, अगर मैं आपको एक मंथली चार्ट पे लेके चलता हूँ, मंथली चार्ट पे आपको मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए कितना मंथ से यहाँ पे कंसोलिडेशन चल रहा है। देखिए अभी जो लेवल पे ट्रेडर हो रहा है ना, यहाँ पे अक्टूबर में, यहाँ पे देखिए लास्ट ईयर उसी लेवल पे चल रहा था। लास्ट ईयर देखिए 2017 में, सॉरी 2017 में उसी लेवल पे चल रहा था। तो कितना दिन से करेक्शन चल रहा है, फोर ईयर से करेक्शन चल रहा है। सोच रहे हैं ये स्टॉक जब भागेगा उस टाइम पे कितना जोर से भागेगा। यहाँ पे देखिए जब यहाँ पे 2017 को यहाँ पे जब एक सौ रुपये में ट्रेडर होता था, एक साल में उसने टेन टाइम्स रिटर्न दिया था। बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स, ये स्टॉक में आपका पोजीशन होना ही चाहिए। ये तो बहुत सारा इन्वेस्टर को करोड़पति बना चुका है। अगर अवंती फीड्स की हम बात करते हैं तो एक smallcap stock है, ये भी हमें भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि जहां पे करेक्शन होता है ये स्टॉक में करेक्शन होगा ही होगा। सेवन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। अगर करेक्शन होता है तो होगा ही, लेकिन आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट थोड़ा सोच समझ के कीजिए, क्योंकि smallcap stock में थोड़ा सा वेटेज कम दीजिए, जो लार्ज कैप स्टॉक है उसमें वेटेज ज़्यादा दीजिए, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है, ठीक है। और प्रॉफिट भी देखिए फिफ्टी सेवन परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ भी हुआ है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक भागे जा रहा है फोमो में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे आर ओ ई देखिए थर्टी वन परसेंटेज का आर ओ ई है टेन ईयर्स में सी जी आर, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, इसमें आपका पोजीशन होना ही चाहिए। Multibagger रिटर्न आपको दे सकता है, लेकिन आपको होल्ड करना है जो कि लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के बारे में बात कर रहे हैं, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में है, अभी चल रहा है stock. Friends next stock के नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि I R C T C. I R C T C अभी स्प्लिट हो चुका है, ठीक है। अभी एक बढ़िया सा लेवल पे चल रहा है। अभी जो भी न्यूज़ चल रहा है न्यूज़ चलने दीजिए, स्प्लिट भी हो चुका है। तो अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो लेवल है, मैंने आपको कुछ दिन पहले मैंने बताया था ये लेवल पे जब आएगा तो उस टाइम पे बाय करके चलेंगे, ठीक है। लेकिन मैं अभी तक बाय नहीं किया हूँ, झूठ नहीं बोलूँगा, क्योंकि मुझे कुछ अभी टारगेट हिट नहीं हुआ है लास्ट वीक में, तो अभी मैं इंतजार कर रहा हूँ कोई एक स्टॉक में, जैसे सन सन टीवी हुआ, ऐसे कुछ स्टॉक है मेरा टारगेट हिट होने वाला है, तो वहाँ से जैसे प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा तो मेरा नज़र ये सब स्टॉक के ऊपर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे भी मैं एंट्री ले सकता हूँ, जो कि लेवल है, इस लेवल पे एंट्री लूँगा, जो कि 760 का लेवल पे मैं एंट्री ले सकता हूँ, ठीक है। ये एक बढ़िया सा बाइंग का अपॉर्चुनिटी बन के आता है, तो ये लेवल पे बिल्कुल कंसोलिडेशन कुछ दिन हो सकता है, तो ये लेवल पे आप नज़र रख के चलिए, जो कि 760 का लेवल से बाई करके चल सकते हैं। अगर यहाँ से 10% का फिर भी करेक्शन हो सकता है, ऐसा कुछ भी गारंटी नहीं है stock market है, ठीक है। काफ़ी दिन से जब इतना परसेंटेज का रिटर्न दिया है तो फिर से हंड्रेड डे मूविंग एवरेज तक आ भी सकता है, कोई गारंटी नहीं है। अगर आ भी जाता है तो मेरे लिए वो एक अपॉर्चुनिटी बन के आएगा, फिर आड़ हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये स्टॉक के ऊपर आपका बिल्कुल नज़र रहना चाहिए, तो एक बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है आने वाले टाइम पे, अगर आप, आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ये स्टॉक को लेके चलते हैं, ठीक है। Multibagger स्टॉक है, बहुत बढ़िया सा रिटर्न आपको देगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि पिडिलाइट है, और इसके ऊपर आपको नज़र भी रहना चाहिए। जो आपका IRCTC इसका रिजल्ट भी आने वाला है। अगर हम देखेंगे कौन सा डेट को रिजल्ट आ रहा है, IRCTC का रिजल्ट भी नहीं आया, अभी रिजल्ट आने वाला है, एक बार रिजल्ट भी आने दीजिए। तो यहाँ पे आप जाके रिजल्ट चेक, चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ पे एनएससी साइड ओपन कर लेंगे, अगर एनएससी साइड कैसे ओपन करते हैं आपको मालूम नहीं, यहाँ पे एक हमारा प्ले सेक्शन में एक वीडियो का बिगनर सेक्शन है, बिगनर प्ले लिस्ट है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। सारे काफ़ी सारे वीडियो बनाया हुआ है बिगनर्स के लिए। तो यहाँ पे आप आगे कंपनी इन्फॉर्मेशन में जब जाएंगे, यहाँ पे फाइनेंशियल रिजल्ट लिखा हुआ है, जो कि कल इसका रिजल्ट आने वाला है। तो कल के दिन में आपको इस स्टॉक के ऊपर बिल्कुल नजर रहना चाहिए, रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट का बेस पे हम फिर पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, मोनोपोली बिजनेस है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि पिडिलाइट है। तो पिडिलाइट में भी फ्रेंड्स अभी बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी बन के आ रहा है, क्योंकि हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। बहुत बार हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को भी रिस्पेक्ट किया है स्टॉक ने। तो आप यहाँ पे यहाँ पे देखिए हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, यहाँ पे देखिए हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, ठीक है। यहाँ पे भी हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। तो अभी अगर पोजीशन बनाना है तो बना सकते हैं। अगर थोड़ा सा आपको वेट करना है तो ये बाईस सौ का लेवल जो है, ठीक है, बाईस सौ से लेके बाईस सौ पचास का लेवल तक आप बाई करके चल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी दिन से यहाँ पे एक सपोर्ट बना हुआ है, ठीक है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये जो ये जो लेवल है ना, ये लेवल एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर आप यहाँ से देखते हैं ना, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बहुत बड़ा सपोर्ट है, बाईस सौ से लेके बाईस सौ पचास का लेवल तक आपको बिल्कुल इंतजार करना चाहिए, तो वहाँ से बाई करके चल सकते हैं। अगर आप अभी भी बाई करते हैं कोई भी बुरा नहीं है। इसका अगर रिजल्ट देखेंगे तो रिजल्ट भी आने वाला है, मार्केट अभी रिजल्ट का भी इंतजार कर रहा है पिडिलाइट में। पिडिलाइट का रिजल्ट का डेट अगर हम देखेंगे यहाँ पे 10 तारीख को आपको पिडिलाइट के रिजल्ट के ऊपर भी आपको नजर रहना चाहिए, जो कि 10 तारीख को पिडिलाइट का रिजल्ट आ रहा है, तो उस बेसिस पे हम डिसीजन ले सकते हैं कि क्या करना है। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर रिजल्ट में कुछ भी ये होता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये कंपनी ऐसा अपॉर्चुनिटी बहुत कम टाइम पे आता है, ठीक है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये लीडर ग्रुप है, ये इन्होंने प्रूफ किया हुआ है, 10 साल 20 साल 25 साल में प्रूफ किया हुआ है, Multibagger स्टॉक है। इसमें ऐसा कोई हम नेगेटिव रिटर्न ये सॉरी रिजल्ट अगर खराब भी आए तो यहाँ पे हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी बन के आएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि टीसीएस है। एक मार्केट लीडर है स्टॉक फ्रेंड्स, अभी काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है। देखिए यहाँ पे ये सेम लेवल पे चल रहा है जो कि लास्ट ईयर मतलब जनवरी में अगर आपने लिए होते अभी सेम टाइम पे उसी लेवल पे चल रहे होते। तो मैं इसलिए हमेशा बोलता हूँ आप 100 डे का मूविंग एवरेज का इंतजार कीजिए, नहीं तो 200 डे का मूविंग एवरेज का इंतजार कीजिए, नहीं तो फिर सपोर्ट का इंतजार कीजिए, तभी एंट्री लीजिए। कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजी के बेस पे लीजिए। अगर आप ऑल टाइम हाई पे अगर फोमो में शिकार होकर ले रहे हैं कोई भी स्टॉक, फिर आप फंस सकते हैं। यहाँ पे देखिए अगर किसी ने एक साल पहले इन्वेस्टमेंट किया होता अभी उसी रेंज पे घूम रहा है, ठीक है। तो हम तो काफ़ी सारा स्टॉक बाय करके चल रहे हैं जो कि करेक्शन पे, उसके बाद में भी अगर 10-15% का करेक्शन हो जाता है फिर भी हमें अगर पेशेंस नहीं होता है stock market में, मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ आप कमा नहीं सकते हैं। आप अगर होल्ड नहीं कर सकते हैं तो कोई भी अच्छा सा स्टॉक को तो फिर आप कमा भी नहीं सकते हैं। अगर हम बाय करने के बाद 10, 15, 20% अगर करेक्शन हो जाता है उस टाइम पे अगर हमारा पेशेंस खो बैठते हैं तो फिर हम कैसे फिर stock market में इन्वेस्टमेंट करते हैं 20 साल के लिए, 25 साल के लिए। जहाँ पे इन्फोसिस में अगर 25 साल किसी ने इन्वेस्टमेंट किया है, 10,000 से लेकर 17 करोड़ तक का जर्नी उसने सफ़र किया है, तो सफ़र में कितना बड़ा करेक्शन भी उसने देखा होगा। ऐसा नहीं कि आज बाय कर लिया कल बन गया, ऐसा नहीं होता है। बहुत बार हमारा मन में ऐसा भी सवाल आता है कि यार स्टॉक तो कुछ खराब नहीं हो गया, 50% का यहाँ पे करेक्शन हो गया, यहाँ से निकल जाऊँ, ऐसा करूँ ऐसा करूँ, बहुत बार ऐसा मन में ख्याल आता है। लेकिन उस टाइम पे आपको होल्ड करना ही पड़ता है, दूसरा कोई सवाल नहीं है। जब आपने फंडामेंटल एनालिसिस करके लिया है, जब आप बोल रहे हो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर ऐसा थोड़ी होता है कि अभी लिया थोड़ी दिन के बाद में सेल कर दिया। स्टॉक प्राइस को देख रहे हैं, स्टॉक प्राइस को देखना नहीं होता है जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होते हैं, ठीक है। कंपनी का प्रोस्पेक्टिव देखते हैं, कंपनी के ऊपर भरोसा होता है तभी उसमें वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। तो इसमें आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आइसर मोटर है। आइसर मोटर भी एक बढ़िया सा स्टॉक है, इसका रिजल्ट अभी आने वाला है 3 तारीख को। अभी आप इंतजार कीजिए, आइसर मोटर में एक रिजल्ट आने वाला है, तो रिजल्ट आने के बाद में भी आप ये स्टॉक में पोजीशन बना के चल सकते हैं। मैं भी बीच बीच में यहाँ पे पोजीशन बना के चलता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बढ़िया सा सपोर्ट के प्राइस पे चल रहा है। अभी अगर बाई करना है तो बाई करके चल सकते हैं, अगर थोड़ा सा इंतजार करना है तो यही लेवल का भी आप बिल्कुल इंतजार करके चल सकते हैं, जो कि 2300 से लेके 2400 का लेवल पे आप बाई करके चल सकते हैं। एक बढ़िया सा सपोर्ट बना हुआ है यहाँ पे देखिए, पिछले साल में भी यहाँ पे सपोर्ट था 20 में, अभी देखिए यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट था, यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट ले सकता है। यहाँ पे एक सपोर्ट है, ये सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो यहाँ तक आ भी सकता है ये स्टॉक, ठीक है। ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, बढ़िया सा स्टॉक है। अगर आप देखेंगे ना, यहाँ पे एक Multibagger रिटर्न दिया है आइसर मोटर ने, अगर आप 10 साल का एक सी रिटर्न देखेंगे 31 परसेंटेज का सी रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। कोई बुरा नहीं, ऐसा स्टॉक में अगर आप पोजीशन बनाते हैं कभी रिग्रेट मत कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। stock market में अगर ऐसा स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रहता है उसके बावजूद आप अगर रिग्रेट करेंगे फॉल जहाँ पे होता है, तो फिर हम फिर stock market में फिर कैसे गेन ले सकते हैं। यही कुछ 10-12 स्टॉक के बारे में था। ओवरऑल फिर से एक बार बता देता हूँ फ्रेंड्स, जो कि अतुल के बारे में हमने चर्चा किया और आरती इंडस्ट्रीज के बारे में चर्चा किया और डिक्सन, यहाँ पे बर्ज, बर्जर पेंट और उसके बाद में H D F C, M C, Hindustan Unilever, Avanti Feeds, I R C T C, Pidilite, T C S और आइसर मोटर, इससे सारे स्टॉक है। तो ये स्टॉक में अपना पोजीशन बना के चल सकते हैं। थोड़ा सा खुद का स्टडी करके पोजीशन बनाइए, मेरा कहने पे बिल्कुल बाय मत कीजिए, क्योंकि मार्केट में जब करेक्शन होता है अगर खुद स्टडी करके लेते हैं तो आप होल्ड करने का आपको हिम्मत आता है और आपका कॉन्फिडेंट भी आता है। अगर मेरा कहने पे बाय करेंगे जब आपको लॉस होगा तो आप बार बार मेरा फिर लॉस जब होता है ना तब उस टाइम पे जिसने बोला है उसको याद आता है, जब प्रॉफिट होता है उस टाइम पे किसी को याद नहीं आता है, ठीक है ना। ये आपके बारे में नहीं बोल रहा हूँ, ये मेरा भी वही आदत था जब शुरुआत में मैंने भी जब stock market में इन्वेस्टमेंट किया था, लेकिन मैंने अपने आप को सुधारा कि मैं किसी को बोलने से क्या फ़ायदा है, जो भी करना है मैं खुद का एनालिसिस पे लूँगा। अगर मुझे लॉस होता है तो मेरा एनालिसिस उसमें फेलियर है, अगर मुझे प्रॉफिट होता है तो मेरा एनालिसिस की वजह से मेरे, मुझे प्रॉफिट हुआ है। मैं आपको तभी तो बोलता हूँ, आपने एक्शन लिया तो ही आपको प्रॉफिट हुआ है, मेरा कहने पे आपने थोड़ी प्रॉफिट लिया, मैं आपका प्रॉफिट का हकदार थोड़ी हूँ, नहीं हूँ। आपने एक्शन लिया तो ही आपको प्रॉफिट मिला, ठीक है। तो आप थोड़ा सा एनालिसिस करके लीजिए, stock market में इन्वेस्टमेंट कीजिए, आप बढ़िया से पोर्टफोलियो ग्रो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है stock market में है, ठीक है। अगर ये वीडियो से आपको थोड़ा सा भी फायदा मिला, थोड़ा सा कुछ पसंद आया तो फिर वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।